Hey everyone, I am Pawan from TCML and आज का हमारा क्वेश्चन है कि बताइए जो चीज़ आप अभी वीडियो के अंदर देख रहे हैं ये क्या है। एंड मैं आपको फ्यू सेकंड देता हूँ। I hope आपने आंसर सोच लिया होगा। एंड आप में से मैक्सिमम स्टूडेंट का आंसर होगा कि सर ये एक IV Infusion Set है, मतलब कि सर हम इसके थ्रू जो हमारे आईवी फ्लूइड होते हैं उन्हें हम पेशेंट के अंदर लगाते हैं। एंड आईवी फ्लूइड मतलब जस्ट लाइक हमें किसी पेशेंट के अंदर आरएल लगाना है या फिर बोल दीजिए हमें एनएस लगाना है, तब हम किसका यूज़ करेंगे, इस IV Infusion Set का यूज़ करेंगे। एंड इसका जो ये वाला एंड है ये कहाँ जाएगा, हमारी बोतल के अंदर। एंड जो ये वाला एंड है ये कहाँ जाएगा, पेशेंट की वेन के अंदर। तो देखिए जो आपका आंसर है ना वो बिल्कुल गलत है, मतलब कि ये IV Infusion Set नहीं है, ये क्या है, blood transfusion set. And मैं आपको इसका रेपर दिखा देता हूँ। तो देखिए ये रहा, क्या लिखा है, blood transfusion set. एंड अब हम blood transfusion set की थोड़ी बात कर लेते हैं। एंड आप अज्यूम कीजिए कि आपके पास आरटीए का कोई पेशेंट आया। एंड आरटीए मतलब रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, मतलब कि कोई बंदा था उसकी कार का एक्सीडेंट हो गया एंड ड्यूरिंग एक्सीडेंट जो पेशेंट है उसका ब्लड लॉस कुछ ज़्यादा ही हो गया एंड जो पेशेंट है वो आपके पास आया। ओवरऑल न्यू है कि उस पेशेंट के अंदर हमें बाहर से ब्लड चढ़ाना पड़ेगा। एंड जब हम बाहर से ब्लड चढ़ाते हैं पेशेंट के अंदर तो उसे ही हम क्या बोलते हैं, blood transfusion. And blood transfusion के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, Blood Transfusion Set का। ओवरऑल न्यू है कि जो ये Blood Transfusion Set है इसका ये वाला एंड कहाँ जाएगा, ब्लड बैग के अंदर, एंड ये वाला एंड कहाँ जाएगा, पेशेंट की वेन के अंदर। ओके, तो I hope आप समझ गए होंगे कि ये क्या है, Blood Transfusion Set. एंड अब मैं आपको IV Infusion Set भी दिखा देता हूँ। तो देखिए ये क्या है, Infusion Set या बोल दीजिए IV Infusion Set. एंड आपको दिखेगा कि यार ये दोनों के दोनों है ना बहुत सिमिलर दिखाई देते हैं, मतलब कि आप कंफ्यूज हो जाओगे कि आईवी ये है कि ये है, या फिर बोल दीजिए ब्लड ट्रांसफ्यूजन वाला ये है कि ये है। ओके, एंड पहले हम आईवी वाले की बात कर लेते हैं। तो देखिए ये क्या है, IV Infusion Set, जैसा कि मैंने यहाँ बताया। एंड इसका यूज़ क्या है, आईवी फ्लूइड्स में, मतलब कि हमें किसी पेशेंट के अंदर आईवी फ्लूइड लगाने हैं, जस्ट लाइक एनएस हो गया, जस्ट लाइक आरएल हो गया, तो हम क्या करेंगे, इसका यूज़ करेंगे। एंड इसका जो ये वाला एंड है ये कहाँ जाएगा, बॉटल के अंदर, देखिए इसके अंदर। एंड जो ये वाला एंड है ये कहाँ जाएगा, पेशेंट की वेन के अंदर। ओके, तो ये क्या है, this is IV Infusion Set. And अब हम आते हैं दोनों के डिफरेंस के ऊपर, मतलब कि आप अज्यूम कीजिए कि आपके पास कुछ नहीं है, आपकी जो वाइवा टेबल है उसके ऊपर बस ये दो चीज़ें ऐसे रखी हुई है। एंड अब आप बताइए कि इनमें से आईवी कौन सा है, ब्लड कौन सा है, तो ये एक चैलेंजिंग बात होगी। एंड मैं आपको यहाँ पर टोटल दो डिफरेंस बता रहा हूँ दोनों के बीच कि ब्लड वाले में क्या मिलेगा, आईवी वाले में क्या मिलेगा। ओके, एंड इन दोनों में से नंबर वन क्या है, चेम्बर की साइज, मतलब कि जो चीज़ आप अभी देख रहे हैं ये क्या है, चेम्बर। एंड ये किसका चेम्बर है, IV Infusion Set का। एंड ये किसका चेम्बर है, Blood Transfusion Set का।
ओवरऑल न्यू है कि जो ब्लड वाला है उसका चैम्बर बड़ा होता है और आईवी वाले का छोटा होता है। आपको साफ साफ दिख रहा होगा। ओके, तो ये हो गया हमारा पहला डिफरेंस। एंड अब हम आते हैं सेकंड डिफरेंस के ऊपर, और ये क्या है, फिल्टर का। मतलब कि जो ये चैम्बर है ना, इनके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, फिल्टर। एंड देखिए आपको यहाँ पर ये सफ़ेद सफ़ेद चीज़ दिखाई दे रही होगी, एंड यही क्या है, फिल्टर। ओवरऑल न्यू है कि जो IV Infusion Set है इसका फिल्टर छोटा होता है। देखिए ना सफ़ेद वाला कितना छोटा है। एंड ये क्या है, Blood Transfusion Set. एंड इसके अंदर आपको ये वाइट वाइट चीज़ दिखाई दे रही होगी, तो ये क्या है, फिल्टर। ओवरऑल न्यू है कि Blood Transfusion Set के अंदर जो फिल्टर होता है वो बड़ा होता है। देखिए आप साफ साफ कंपेयर करके देखिए, यहाँ पर वाइट वाला कितना छोटा है, यहाँ पर वाइट वाला कितना बड़ा है। ओवरऑल न्यू है कि ये क्या है, IV Infusion Set, एंड ये क्या है, blood transfusion set. Okay, and आज की हमारी वीडियो यहीं पर फिनिश होती है। बाय।